हेलो गाइस तो इस वीडियो में IGNOU की छह लेटेस्ट अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि बहुत ही जरूरी है आप सभी विद्यार्थियों के लिए। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और पहली अपडेट पे चलते हैं। पहला अपडेट दोस्तों, दिसंबर 2023 टर्म एग्जामिनेशन की री इवेल्युएशन RESULT अपडेट को लेकर। दोस्तों री इवेल्युएशन तब आप करवाते हैं जब आपका फ्रेश RESULT डिक्लेयर होता है और आपको लगता है कि आपका इवेल्युएशन सही से नहीं हुआ है फर्स्ट टाइम और आपने जो लिखा था उस हिसाब से मार्क्स नहीं मिला है, फिर आप जाते हैं री इवेल्युएशन के लिए, जिसका RESULT एक से डेढ़ महीने के अंदर डिक्लेयर होता है। इवेल्युएशन फर्स्ट टाइम का RESULT आने के 40 डेज के अंदर आपको रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई करने का चांस मिलता है। तो आज जो है उसे अपडेट किया गया है, दूसरी अपडेट है। साथ ही साथ जो आपका फ्रेश RESULT है दिसंबर 2023 टर्म एग्जामिनेशन के लिए, उसको भी अपडेट किया गया है। तो दोनों का अपडेट आ चुका है। तो जो भी आपने अगर रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई किया था तो चेक कर लीजिए, अगर फ्रेश RESULT डिक्लेयर नहीं था तो उसको चेक कर लीजिए। हालांकि ये फाइनल अपडेट दोनों के लिए ही नहीं है, इसके बाद भी updates आएंगे जिनके RESULT अभी पेंडिंग है फ्रेश के और जो है रीवैल्यूएशन के, वो वेट कर सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि आपका जब आपका RESULT डिक्लेयर हो जाता है तो 15 से 20 दिन 25 दिन बाद आपका जो है GRADE CARD अपडेट किया जाता है। तो आज GRADE CARD को भी अपडेट किया गया है। तो जिन भी विद्यार्थियों का RESULT पहले डिक्लेयर हो गया था इस, इस अपडेट के पहले, तो वो अपना GRADE CARD चेक कर सकते हैं। बहुत सारे विद्यार्थियों का फाइनल होगा इस बार, फाइनल GRADE CARD अपडेट होगा, फाइनल ईयर का लिए अटेम्प्ट किया होगा, बहुत का फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर होगा, तो सभी लोग अपना RESULT चेक कर सकते हैं। जिनका फाइनल ईयर होगा, अगर उनका GRADE CARD अपडेट हो गया है तो एक से डेढ़ महीने के अंदर उनका जीसीपी यानी कि मार्कशीट एंड प्रोविजनल सर्टिफिकेट भेज दिया जाएगा उनके रजिस्टर एड्रेस पे। तो नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट है दोस्तों फ्रेश ADMISSION को लेके। फ्रेश ADMISSION जैसा कि मैंने बोला था लास्ट एक्सटेंड की जाएगी, तो लास्ट डेट एक्सटेंड की जा चुकी है 20 मार्च तक। 10 मार्च लास्ट डेट थी, अब इसे 20 मार्च तक कर दिया गया। सभी प्रोग्राम्स के लिए ओडीएल और ऑनलाइन दोनों के लिए इसकी डेट को एक्सटेंड किया गया है। तो आप अगर ADMISSION लेना चाहते हैं तो IGNOU के किसी भी प्रोग्राम में ले सकते हैं, चाहे वो सर्टिफिकेट हो, डिप्लोमा हो, मास्टर, बैचलर, सभी प्रोग्राम में आप जो है 20 मार्च तक ADMISSION ले सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट है दोस्तों RE-REGISTRATION के रिगार्डिंग नेक्स्ट ईयर नेक्स्ट सेमेस्टर में जाने के लिए इसकी भी लास्ट डेट को एक्सटेंड किया गया है 20 मार्च तक विद लेट फीस 200 रुपीज। 20 मार्च तक अपना RE-REGISTRATION जरूर कर लें नेक्स्ट ईयर नेक्स्ट सेमेस्टर में जाने के लिए। अगर इसको मिस करते हैं तो 6 मंथ का लॉस होगा, तो ये आप प्रायोरिटी पर रखा करें। जो भी एलिजिबल स्टूडेंट है वो RE-REGISTRATION बिल्कुल मिस मत करिएगा। नेक्स्ट और काफी इंपॉर्टेंट अपडेट, आपका ASSIGNMENT SUBMISSION चल रहा है और बहुत सारे विद्यार्थी अपने ASSIGNMENT SUBMISSION की गाइडलाइन का वेट कर रहे हैं, तो बिल्कुल गाइडलाइन का इंतजार मत करिए। दिल्ली 1 ने गाइडलाइन निकाला हुआ है, आरसी दिल्ली 2 ने भी गाइडलाइन निकाला हुआ है, आरसी दिल्ली 3 ने भी गाइडलाइन निकाला हुआ है। तो आप सभी लोग अपने गाइडलाइन के हिसाब से अपना ASSIGNMENT सबमिट करवा सकते हैं। बाकी के जो बचे हुए रीजनल सेंटर हैं, सभी रीजनल सेंटर निकालते नहीं है, तो अपने रीजनल सेंटर की वेबसाइट एक बार चेक करिएगा, उसके बाद अपने सीधा स्टडी सेंटर पर विजिट कीजिए, बाई हैंड सबमिट करवाइए और रिसीविंग जरूर लीजिएगा। और रही बात लास्ट डेट की, लास्ट डेट कुछ ASSIGNMENT थर्टी फर्स्ट मार्च और कुछ में आपका थर्टीथ अप्रैल मेंशन है। तो ओवरऑल फाइनल जो लास्ट डेट होने वाली है वो थर्टीथ अप्रैल रहने वाली है सभी के लिए। तो अभी बिल्कुल भी टेंशन ना लें, अपना जो है ASSIGNMENT आराम से बनाएं और सबमिट करवाएं। कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि कोई भी लेटेस्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।